तार की एक वृत्ताकार कुंडली में 100 फेरे हैं, प्रत्येक की त्रिज्या 8 सेंटीमीटर है और इनमें 0.4 एम्पियर धारा प्रवाहित हो रही है। तो कुंडली के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र का परिमाण कितना है?
दिया है n बराबर 100 फेरे और जो हमारे पास दूरी है वो है 8 सेंटीमीटर, यानी 8 गुणा दस की घात माइनस दो मीटर, और धारा का मान है I बराबर 0.4 एम्पियर। तो केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र B का मान कितना होगा ये हमें ज्ञात करना है। तो जैसे कि हमें पता है B is equal to mu naught N I upon two A, या आर भी आप लिख सकते हैं। म्यू नॉट का मान होता है four pi into ten raise power minus seven, N हमें पता है सौ बटे टू इंटू ए का मान यानी जो रेडियस है वो हमें पता है एट सेंटीमीटर, तो इसको कन्वर्ट कर देंगे eight into ten raise power minus two. तो ये सॉल्व कर लेंगे, हमारा टू से ये टू फोर कट जाएगा तो टू इस तरह से ये हो गया टू पाई, और फिर हमारा टू से एट कट जाएगा, फिर फोर से हमारा फोर कट जाएगा जीरो पॉइंट वन जीरो। तो हम इसे लिख सकते हैं पाई इंटू यहाँ पर टेन की पावर सॉल्व कर लेंगे तो ten raise power minus seven और प्लस ये माइनस टू नीचे वाली पावर ऊपर जाएंगे तो प्लस टू, और फिर ये पावर आपकी प्लस यहाँ पर आ जाएंगे टू और माइनस वन। तो ये हो गया हमारे पास पाई का मान रख देंगे three point one four into ten raise power, ये हम यहाँ पर सॉल्व कर लेंगे तो ये पावर हमारी हो गई माइनस फोर, तो ये हो गया three point four into ten raise power minus four tesla.
एक सीधे लंबे तार में 35 एम्पियर धारा प्रवाहित हो रही है। तार से 20 सेंटीमीटर दूर पर स्थित किसी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र का परिमाण क्या होगा? अब हम अगला प्रश्न का उत्तर ले लेते हैं। जैसे कि प्रश्न के आ, में हमें दिया हुआ है कि I का मान बराबर है 35 एम्पियर और R का मान दिया हुआ है 20 सेंटीमीटर, यानी इसको मीटर में कन्वर्ट कर देंगे तो 0.20 मीटर हो गया, और B यानी चुंबकीय क्षेत्र हमको ज्ञात करना है। तो R दूरी से, R दूरी पर स्थित
किसी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र जो बराबर होता है B mu naught upon two pi I upon R के। तो ये जो हमें दिए हुए मान है उनको रख लेंगे तो ये हो जाएगा four pi into ten power minus seven, ये म्यू नॉट का मान होता है। आई का मान दिया है थर्टी फाइव एम्पियर और टू और पाई का मान अभी हम यहाँ पे ऐसे रख देंगे और हमारे पास आर का मान है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू। इसको सॉल्व करेंगे तो टू पाई फोर पाई और इसे सॉल्व करके हमारे पास ये आ जाएगा कितना, ये हो गया thirty five into ten raise power minus seven और इसको हम सही एक फॉर्म में लिख लेंगे हंड्रेड अपॉन टेन, ये ज़ीरो से ज़ीरो कट गया तो ये आ गया हमारा thirty five into ten raise power minus six, या इसको हम लिख सकते हैं three point five into ten raise power minus five tesla. तो जैसे कि आप देख रहे हैं कि इसका हमने सॉल्यूशन ये निकाल लिया। इसी तरह से
इस तल में रखे एक लंबे सीधे तार में 50 एम्पेयर की धारा उत्तर से दक्षिण की ओर प्रवाहित हो रही है। तार के पूर्व में 2.5 मीटर की दूरी पर स्थित बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र का मान और दिशा ज्ञात कीजिए।
अगला प्रश्न का उत्तर हम निकालते हैं। तो यहाँ पर हमें दिया हुआ है करंट का मान I बराबर 50 एम्पियर और R का मान हमें दिया हुआ है 2.5 मीटर और यहाँ पर भी हमें चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करना है। तो हम यहाँ पर एक रे डायग्राम से भी दिखाने की कोशिश करते हैं कि मान लीजिए यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र एन टू एस है और P point पर हमें मैग्नेटिक फील्ड ज्ञात करना है जो आर दूरी पर है। तो प्रश्न के हिसाब से यहाँ पर इस तार में या इस वायर में 50 एम्पेयर की करंट पास हो रही है। तो B is equal to हम यहाँ पर भी सेम फार्मूला यूज़ करेंगे, mu naught I upon two pi R, और इसकी वैल्यू रख देंगे तो ये हो गया four pi into ten raise power minus seven divided by fifty और ये हो जाएगा two pi into R. R का मान हो गया टू पॉइंट फाइव, इसे सॉल्व करेंगे तो ये हमारे पास हो गया टू पॉइंट फाइव से हमने फिफ्टी को काटा तो ये ट्वेंटी डेसिमल हटा के तो ये हो गया forty into ten raise power minus seven, या इसको लिख सकते हैं four into ten raise power minus six tesla.
तो इस तरह से हमने इस प्रश्न को भी सॉल्व किया और बी का मान ज्ञात किया। अब यहाँ पर इसकी दिशा की बात की गई है कि दिशा इसकी क्या होगी, तो यहाँ पर हम कह सकते हैं दाएँ हाथ के नियम अनुसार अगर हम उसको सॉल्व करेंगे या देखेंगे तो यहाँ पर जो चुंबकीय क्षेत्र की जो दिशा होगी वो हमारे पास क्या होगी, चुंबकीय क्षेत्र की जो दिशा होगी वो ऊर्ध्वाधर यानी वर्टिकली अपवर्ड होगी, है ना, यानी ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर होगी। तो इस तरह से हमारे पास ये चुंबकीय क्षेत्र की दिशा प्राप्त हो गई है। एक पास पास फेरों वाली परिनलिका 80 सेंटीमीटर लंबी है तथा इसमें पाँच परतें हैं, जिनमें से प्रत्येक परत में 400 फेरे हैं। परिनलिका का व्यास 1.8 सेंटीमीटर है। यदि इसमें 8 एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही हो तो परिनलिका के भीतर चुंबकीय क्षेत्र का मान ज्ञात कीजिए। हम एक और प्रश्न यहाँ पर ले लेते हैं। तो जो प्रश्न है दिया हुआ उसका हम यहाँ पर सॉल्यूशन निकालते हैं। तो हमें दिया हुआ है एक वायर की लेंथ हमें पता है तो 80 सेंटीमीटर, उसको मीटर में कन्वर्ट कर देंगे तो ये हो गया 80 into ten power minus two metre. हमें यहाँ पर ये distance between the two wire भी पता है या वायर पता है, तो ये हो गया 1.8 point eight into ten power minus two metre. और आर भी हमें पता है तो वो हम आर हम यहाँ पर निकाल सकते हैं, यानी आर हमारे पास वो डायमीटर का हम आधा कर देंगे तो वो रेडियस बनेगा, तो ये हो गया 0.9 point nine into ten power minus two metre. इसको हम, क्योंकि हमारे पास नंबर ऑफ लेयर्स दे रखी हैं वो है पाँच, तो जो एक परत में हम निकालेंगे वो आ, कितने फेरे हैं उन फेरों को हमें संख्या भी दे रखी है, तो ये हमारे पास हो गया 400 फेरे हैं और पाँच परतें हैं, तो हमारे पास कुल फेरों की जो संख्या हो जाएगी वो हम ज्ञात कर लेंगे। ये हमारे पास n निकलेगा यहाँ पे तो फाइव इंटू फोर हंड्रेड, तो ये हो गया हमारे पास n यानी कुल फेरों की संख्या। तो जैसे कि हमें ज्ञात है कि हमें यहाँ पर पूछा गया है कि आपको b निकालना है, तो फार्मूला सीधा लगा देंगे, b is equal to mu naught N I upon L, यानी लेंथ या आर जिसको बोलते हैं, वैल्यू रख देंगे तो ये हो गया म्यू नॉट की value four pi into ten power minus seven और ये हो गया फाइव इंटू फोर हंड्रेड, हाँ ये, और हमारे पास ये एन का मान है और आई का मान हमें पता हुआ है, दे रखा है, तो ये हमारे पास हो गया एट एम्पियर और डिवाइडेड बाई हमारे पास एल भी हमें पता है कि वो है eighty into ten power minus two metre.
तो ये हमारे पास अगर हम इसको सॉल्व करेंगे तो ये फोर टू ज़ा एट हो गया, यानी यहाँ पर ज़ीरो से ज़ीरो कट गया, फिर टू टू ज़ा फोर हो गया, ये ट्वेंटी हो गया। तो ये हमारे पास हो गया pi into ten raise power minus seven, ये पावर सॉल्व करेंगे तो ये हमारे पास हो गया twenty into eight into ten raise power minus seven, और ये पावर ऊपर जाएगी माइनस टू तो प्लस टू हो जाएगी। तो ये हमारे पास अगर हम पाई का वैल्यू रखना भी चाहें तो रख सकते हैं, है ना, और अगर आप चाहो तो ऐसे डायरेक्ट भी आप इसको आ, लिख सकते हो। तो जैसे यहाँ पे फोर टू, यहाँ एट टू जो सिक्सटीन है उसे सॉल्व करेंगे into three point one four से मल्टीप्लाई कर देंगे, हैं, तो आप इसको डायरेक्ट भी लिख सकते हो या ऐसे भी लिख सकते हो pi into eight into ten power minus three ना, और इसका वैल्यू रख देंगे three point one four into eight into ten power minus three. इसे सॉल्व करेंगे अगर तो ये हमारे पास हो जाएगा twenty five point one two into ten power minus three. तो हम इसे सॉल्व करके लिख सकते हैं two point five into ten ten raise power minus two tesla. तो ये हमारे पास बी का मान हो गया। तो इस तरह से आप अन्य प्रश्नों को भी जो एक्सरसाइज में दिए हुए हैं सॉल्व करेंगे। दो लंबे सीधे समांतर तारों ए और बी एक दूसरे से चार सेंटीमीटर की दूरी पर रखे हैं। तारों में क्रमशः आठ एम्पियर और पाँच एम्पियर की धारा एक ही दिशा में प्रवाहित हो रही है, तो तार ए के 10 सेंटीमीटर खंड पर बल की गणना कीजिए। हुआ है उसमें सबसे पहले हमें I one यानी करंट का मान दिया हुआ है एट एम्पियर और आई टू का मान हमें दिया हुआ है पाँच एम्पियर। जो एल लंबाई है वो 10 सेंटीमीटर, यानी हम इसको मीटर में कन्वर्ट कर देंगे तो 0.1 मीटर, और आर हमें पता है यानी उनके बीच की जो दूरी है वो है 4 सेंटीमीटर, और इसको भी मीटर में कन्वर्ट कर देंगे तो ये हो गया 0.4 मीटर। तो हमारे पास जो दी हुई लेंथ है उस लेंथ के साथ अगर दो वायर हम यहाँ पर दिखा दें तो हम ये कह सकते हैं कि एक ए और बी दो वायर हैं, हैं, और इन वायर में जो करंट I one और आई टू फ्लो कर रही हैं वो एट एम्पियर और ये पाँच एम्पियर जो है वहाँ पर फ्लो कर रही है ना। तो ये हमारे पास हम करंट के मान लिख देंगे। ये जस्ट सेगमेटिक डायग्राम है, आपको कन्वेंशनल वे में दिखा रहे हैं, और उनके बीच की दूरी तो यहाँ पर दी हुई है फोर सेंटीमीटर, है ना। तो हमें यहाँ पर ये बताना है कि जो 10 सेंटीमीटर लेंथ की जो वायर है उसके कारण जो है जो करंट वहाँ पे फ्लो कर रही है तो जो दूसरी है उस पर कितना फोर्स जनरेट होगा। तो हम इस ये जानते हैं दो समांतर तार के बीच जब करंट पास होती है तो क्या फॉर्मूला होता है, F is equal to mu naught two pi I one I two upon R. तो वैल्यू रख देंगे तो ये हो गया four pi into ten raise minus seven upon two pi, और आई वन आई टू की वैल्यू होगी एट इंटू फाइव इंटू वहाँ पे एल का वैल्यू हो गया पॉइंट वन और डिवाइडेड बाई are हमारे पास हो गया जीरो पॉइंट फोर। इसे सॉल्व कर देंगे तो ये हमारे पास सॉल्व होके आ गया कितना। अब सिंपल काटने के लिए इसमें कोई बड़ी वैल्यू तो है नहीं, तो आप सीधा सीधा इसको आ, लिख सकते हैं कि ये हो गया एट और तो ये कट के आ गया हमारे पास two into two into five और ये हो गया हमारे पास इंटू टेन और ten raise power minus seven. इसे सॉल्व करेंगे तो ये हमारे पास हो गया two into ten raise power minus five newton. तो इस तरह से हमारे पास ये फोर्स का वैल्यू निकल गया। एक तीन सेंटीमीटर लंबा तार जिसमें 10 एम्पेयर की धारा प्रवाहित हो रही है, एक परिनलिका के भीतर इसके अक्ष के लंबवत रखा गया है। परिनलिका के भीतर चुंबकीय क्षेत्र 0.27 टेस्ला है। तार पर लगने वाला चुंबकीय बल ज्ञात कीजिए।
तो अगला जो हमारे पास प्रश्न है उसमें हमें दिया हुआ है कि जो हमारे पास लंबाई है या दूरी है वो है थ्री सेंटीमीटर, यानी three into ten power minus two metre, और आई हमें पता है ये है हमारे पास दस एम्पियर। बी का मान हमें पता है ज़ीरो पॉइंट टू सेवन टेस्ला। तो हमें यहाँ पर क्योंकि थीटा भी पता है 90 डिग्री, तो यहाँ पर हमें फोर्स निकालना है कि कितना फोर्स होगा। तो ये हो जाएगा हमारे पास F is equal to I B L sine theta, same formula use करेंगे और इस वैल्यू को अगर हम यहाँ पे रख देंगे तो ये हो गया हमारे पास आई का मान रख देंगे और ये हो जाएगा ten into zero point two seven, यानी एल का मान रख देंगे और ये हमारे पास three into ten raise power minus two और साइन नाइन्टी, ठीक हो गया। तो इसको सॉल्व कर देंगे तो ये हमारे पास हो गया ज़ीरो पॉइंट एट वन इंटू, यहाँ पर पावर को सॉल्व कर लेंगे तो ये माइनस टू पावर है, इसको ठीक करेंगे तो ten raise power minus one और साइन नाइन्टी तो वन होता ही है, तो ये हो गया eight point one into ten raise power minus two newton, ये हमारे पास फोर्स हो गया।
एक तार जिसमें आठ एम्पेयर की धारा प्रवाहित हो रही है, 0.15 टेस्ला के एक समान चुंबकीय क्षेत्र में क्षेत्र से 30 डिग्री का कोण बनाते हुए रखा गया है। इसकी एकांक लंबाई पर लगने वाला बल क्या होगा, परिमाण ज्ञात कीजिए।
आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न का उत्तर निकालते हैं और हमारे पास प्रश्न है और उसमें जो दिया है वो है कि सबसे पहले हमारे पास पता है विद्युत धारा का मान I बराबर आठ एम्पियर, ये हमें गिवन है। तो I का मान पता है, B का मान पता है 0.15 टेस्ला, थीटा बराबर 30 डिग्री, यानी 30 डिग्री पर वो तल में झुका हुआ है। तो एकांक लंबाई पर यानी इकाई लंबाई पर जो लगने वाला बल वहाँ पर है, अगर हम उस बल को प्रश्न के हिसाब से देखेंगे तो ज्ञात करना है कि वो कितना होगा। तो हम यहाँ पर फॉर्मूला लगाएँगे F is equal to I L B sine theta. ये हमें पता है कि जो है किसी भी आवेश पर कितना फोर्स लगता है चुंबकीय क्षेत्र में। तो यहाँ पर ये हो गया क्योंकि फोर्स पर यूनिट लेंथ निकालना है is equal to I B sine theta. अब हमारे पास जो गिवन मान है उनका यूज़ करेंगे तो ये हो जाएगा हमारे पास आई का मान हमें दे रखा है एट एम्पियर, बी का मान हमें दे रखा है ज़ीरो पॉइंट वन फाइव टेस्ला और एंगल हमें पता है साइन थर्टी डिग्री। तो इसको सॉल्व कर लेंगे तो ये हमारे पास हो गया 1.2 और साइन थर्टी की वैल्यू वन बाई टू, इसे सॉल्व कर लेंगे तो ये हो गया 0.6 न्यूटन पर मीटर, यानी क्योंकि फोर्स पर यूनिट लेंथ यानी एफ बाई एल का मान होगा 0.6 न्यूटन पर मीटर। तो।